Helow everyone, welcome to our YouTube channel Careers Arena. तो जैसा कि आपको स्क्रीन पे दिख ही रहा होगा, आज हम लोग किस चीज़ के बारे में बात करने वाले हैं। आज हम लोग IB ACIO grade second जो रहता है उसकी इन हैंड सैलरी के बारे में बात करेंगे। साथ के साथ हम लोग उसका promotion criteria और हम लोग Salary slip भी देखेंगे कि Salary slip में क्या-क्या कंपोनेंट्स रहते हैं, Allowances देखेंगे और बहुत कुछ यहाँ पर हम लोग डिटेल में जानने वाले हैं IB ACIO के बारे में ग्रेड सेकंड। तो वीडियो के लास्ट तक बने रहिएगा और अगर अभी तक आपने चैनल subscribe नहीं किया तो चैनल को ज़रूर subscribe कर लीजिएगा ऐसी इन्फॉर्मेटिव वीडियोस के लिए। तो यहाँ पे सबसे पहले हम लोग स्टार्ट करेंगे IB ACIO की जो सैलरी में ट्रेनिंग होती है ना, उससे हम लोग स्टार्ट करने वाले हैं। intellingencebureau में IB ACIO grade second की सैलरी जो कि ट्रेनिंग में रहेगी। तो यहाँ पे बेसिक पे आपको दिख रहा होगा 44,900 का है। उसके बाद डीएनएस Allowances मिलता है जो कि अब 46% हो चुका है, तो 20,654 के अराउंड वो बैठता है। एज ये ट्रेनिंग है तो यहाँ पे आपको एचआरए नहीं मिलता, ट्रांसपोर्ट Allowances नहीं मिलते, बट यहाँ पे एक स्पेशल सिक्योरिटी अलाउंस मिलता है 9,240 रुपीज़ का। इसी के साथ स्पेशल ड्यूटी Allowances भी रहते हैं, स्पेशल कंपनसेटरी Allowances रहते हैं जो यहाँ पे नहीं मिलते आपको। फिर यहाँ पे गवर्नमेंट कंट्रीब्यूशन भी रहता है 14% का जो कि 8,424 रुपीज़ का हो गया। तो अगर हम लोग यहाँ पे ग्रॉस सैलरी देखें जो कि ट्रेनिंग में है, ट्रेनिंग में 83,218 रुपीज़ की है, जो कि काफ़ी ज़्यादा ही, मतलब ट्रेनिंग में ये सैलरी है तो फिर जब आप वहाँ पे रेगुलरली ज्वाइन कर ले तो तब क्या सैलरी होती है, ये क्वेश्चन यहाँ पे आ जाता है। इसके बाद वो भी हम लोग अभी डिटेल में देखने वाले हैं X Y Z category cities के हिसाब से। तो यहाँ पे ग्रॉस सैलरी जो हो गई ट्रेनिंग में 83,218 हो गई और वहीं पे डिडक्शंस जो हैं 14,525 के डिडक्शंस है। उसके बाद जो इन हैंड सैल, सॉरी ट्रेनिंग में सैलरी बनती है IB ACIO second की, ग्रेड सेकंड की, वो है 68,693 रुपीज़ के अराउंड। तो आप अप्रॉक्सीमेटली 70,000 के अराउंड आप लेके चल सकते हैं कि जो आपकी ट्रेनिंग में सैलरी होती है यहाँ पे intellingencebureau में। अब इसके बाद अगर हम लोग आ जाए मेनली कि सिटीज़ में क्या सैलरी रहती है, एक्स वाई जेड सिटीज़ में क्या सैलरी रहती है IB ACIO grade second की, तो यहाँ पे जो रहने वाला है आपका ग्रेड पे 4200 का रहता है, X city Y city Z city तीनों में ही सेम रहता है। बेसिक पे आपका 44,900 का रहता है, तीनों ही सिटीज़ में सेम रहता है। डीए आपका 20,654 हो गया, तीनों ही सिटीज़ में सेम हो गया 46%। उसके बाद आपका एचआरए आ गया, एचआरए 27% होता है एक्स सिटीज़ में 12,123। फिर आपका आ जाता है वाई सिटी में 18% 8,082 रुपीज़ और फिर आ जाता है जेड सिटी में 9% 4,041 रुपीज़। और उसके बाद आ जाते हैं हम आपके ट्रांसपोर्ट Allowances 3,863 रुपीज़ के, एक्स सिटीज़ में two, two thousand one hundred six rupees के आपके वाई सिटीज़ में, और यहाँ पे जेड सिटी में भी आपका सेम यही रहता है, अराउंड अप्रॉक्सीमेटली यही रहता है, थोड़ा बहुत डिफरेंस आ सकता है, ज़्यादा नहीं। उसके बाद जो स्पेशल सिक्योरिटी Allowances होते हैं वो यहाँ पे आपको मिलते हैं IB ACIO में, किसी और पोस्ट में नहीं मिलते। आईबी का जॉब जो होता है वो थोड़ा आ, मतलब intellingencebureau का जो जॉब रहता है थोड़ा रिस्की भी कह सकते हो और मतलब बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग भी रहता है, तो इसलिए यहाँ पे स्पेशल सिक्योरिटी अलाउंस आपको दिया जाता है जो कि eight thousand nine hundred eighty eighty rupees का है। तीनों ही सिटीज़ में ये आपका सेम रहने वाला है। उसके बाद हम लोग गवर्नमेंट कंट्रीब्यूशन की बात कर लेते हैं जो कि nine thousand one hundred seventy seven का है यहाँ पे फोर्टीन परसेंट के अराउंड। तो ये हो गया तीनों ही सिटीज़ में सेम। तो ग्रॉस सैलरी जो बनती है I B A C O grade second की एक्स सिटी में वो हो गई ninety nine thousand six hundred ninety seven rupees in X cities और वाई सिटी में ninety three thousand eight hundred ninety nine rupees की, और वहीं पे जेड सिटी में हो जाती है ये eighty nine thousand eight hundred fifty eight rupees की। तो ये तो आपकी हो गई gross salary I B A C O grade second की। उसके बाद हम लोग डिडक्शंस में आ जाते हैं। डिडक्शन में आपका मेनली एन पी एस होता है, उसके अलावा थोड़े बहुत जो डिडक्शंस होते हैं वो होते हैं। तो यहाँ पे मैंने टोटल डिडक्शन एक बार में काउंट कर दिया है। Fourteen thousand five hundred twenty five rupees के तीनों ही सिटीज़ में यहाँ पे आपके डिडक्शंस होने ही वाले हैं। लगभग लगभग सेम रहने वाला है, थोड़ा बहुत ऊपर नीचे हो सकता है एज यहाँ पे आपकी लोकेशन पे आपको क्या क्या Allowances मिल रहे हैं इस पे डिपेंड रहता है। तो यहाँ पे इन हैंड सैलरी अगर I B A C grade second की हम लोग बात करें तो इन हैंड सैलरी यहाँ पे eighty five thousand one hundred seventy two rupees है एक्स क्लास सिटीज़ में, और वहीं पे seventy nine thousand three hundred seventy four rupees है वाई क्लास सिटी में, और seventy five thousand three hundred thirty three rupees है जेड क्लास सिटीज़ में I B A C O grade second की इन हैंड सैलरी। तो ये तो बात हो गई आपकी इन हैंड सैलरी के बारे में, जो कि मैंने कंप्लीट आपको बताया एक्स वाई जेड सिटी के हिसाब से क्लास में हम लोगों ने इसको डिफ्रेंशिएट कर दिया। तो अब यहाँ पे आपका कोई भी सैलरी के रिगार्डिंग तो डाउट नहीं रहना चाहिए, और अगर फिर भी डाउट रहता है तो कमेंट सेक्शन आप ही के लिए, वहाँ पे आप कमेंट कर सकते हैं। इसके अलावा हम लोग आगे बढ़ेंगे और यहाँ पे अब हम लोग देखेंगे कि Salary slip, ये जो IB ACIO है इसमें इनकी Salary slip क्या रहती है, मतलब कि कितनी सैलरी इनको मिलती है, कैसे क्या मिलता है, Salary slip रहती कैसे है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं जून ट्वेंटी ट्वेंटी की है, थोड़ी ज़्यादा पुरानी हो गई, तीन साल की, तीन साल पुरानी हो गई, बट ठीक है। ए, ए सी ओ सेकेंड आप देख सकते हैं यहाँ पे है मेंशन। तो ए सी ओ सेकेंड की है, लेवल सेवन है ये, फोर्टी फोर थाउजेंड से लेके forty four thousand nine hundred से लेके one lakh forty two thousand four hundred तक का इसका पे रहता है। तो बेसिक पे आप यहाँ पे देख सकते हैं forty six thousand two hundred S यहाँ पे बेसिक पे बढ़ गया होगा, वरना स्टार्टिंग बेसिक पे forty four thousand nine hundred रहता है। डी ए आपको देख देखने को मिल रहा होगा seven thousand eight fifty four, H R A आपको three thousand six hundred ninety six का मिल रहा है यहाँ पे, और फिर टी पी ए मिल रहा है transport allowances two thousand one hundred six rupees के, और उसी के बाद आपको यहाँ पे नाइन थाउजेंड टू हंड्रेड फोर्टी के एस एस ए मिल रहे हैं, स्पेशल सिक्योरिटी Allowances के अनुसार। और इसी के साथ गवर्नमेंट एन पी एस हो गया seven thousand five hundred sixty five rupees का आपको यहाँ पे मिल रहा है। तो यहाँ पे जो ग्रॉस सैलरी बन गई ना वो seventy six thousand six sixty four के अराउंड बन रही है, और ये है जून ट्वेंटी ट्वेंटी की सैलरी। तभी भी इतनी बढ़िया थी, तो अब तो कहना ही क्या है इसके, क्योंकि अब यहाँ पे जब आपकी पोस्टिंग होती है तो आपके Allowances बढ़ जाते हैं, तो हमने वो काउंट अभी नहीं किया तो आपकी सैलरी और ज़्यादा बढ़ेगी। फिर यहाँ पे आप एन पी एस देख सकते हैं five five thousand four hundred five rupees के, फिर इनकम टैक्स हो गया टू थाउजेंड रुपीज़ के। तो ये अदर डिडक्शन है, government N P S seven thousand five hundred sixty eight, तो ये अदर डिडक्शन है fifteen thousand two hundred three rupees के। और यहाँ पे जो इन हैंड सैलरी यहाँ पे बनी है अराउंड सिक्सटी वन थाउजेंड के अराउंड इन हैंड सैलरी बनी है यहीं पे। तो ये जून ट्वेंटी ट्वेंटी की Salary slip है IB ACIO grade second की। तो ये थी आपकी Salary slip जिसके बारे में हम लोगों ने बात कर लिया करंट में।
अब हम लोग आगे बढ़ेंगे और यहाँ पे Allowances और बेनिफिट्स भी देख लेते हैं IB ACIO grade second के। तो यहाँ पे आपको ऑफिस मिल जाता है, office cum resident allowances thirty five hundred, cook salary मिलती है थर्टी टू हंड्रेड, फिर पेट्रोल सैंक्शन होता है थर्टीन लीटर, डीजल सैंक्शन होता है twenty litre, two newspaper plus TV cable connection का भी सब्सक्रिप्शन मिलता है आपको, एंटरटेनमेंट Allowances मिलते हैं। तो Allowances काफ़ी ज़्यादा है। पोस्ट पे जाने के बाद आपको इन डिटेल पता लगता है कि क्या क्या Allowances मिलने वाले हैं, जो कि इस पोस्ट को और ज़्यादा इंटरेस्टिंग बना देता है। सैलरी तो है ही अच्छी अच्छी, यहाँ पे Allowances भी काफ़ी ज़्यादा अच्छे हैं, जो कि आपको देख के ही मज़ा आ जाता है कि यहाँ पे आपको क्या क्या मिलने वाला है। तो ये पोस्ट वर्दी है, जो भी इसके लिए प्रिपरेशन कर रहा है, यहाँ पे जिसका भी सिलेक्शन हो जाता है उसके लिए तो वर्थ इट है ये पोस्ट। अब यहाँ पे हम लोग promotion criteria भी देख लेते हैं, वो भी जानना ज़रूरी है, पता होना चाहिए कि कैसे क्या रहने वाला है। तो ACO की पोस्ट से आप ACO सेकंड पे आते हैं, असिस्टेंट सेंट्रल इंटेलिजेंस ऑफिसर की ये पोस्ट है, जिसकी in hand salary, promotion criteria, allowances, और यहाँ पे अब हम लोग promotion criteria हम लोग जानने वाले हैं। तो तीन से पाँच साल के बाद आपको ACO फर्स्ट पे भेजा जाता है। टेन ईयर्स के बाद आपको DCO deputy central intelligence officer, फिर twenty five to thirty years AD assistant director, फिर जेडीडी जॉइंट डिप्टी डायरेक्टर। तो ये जो आपकी पोस्ट हुई ना, ये आपकी IB ACIO की प्रमोशन ग्रोथ है। प्लस यहाँ पे आपको जो है आपके मतलब क्या क्या आप परफॉर्मेंस कैसी रही है उसके बेसिस पे भी आपको प्रमोशन मिलता है। और तो ये था पूरा promotion criteria IB ACIO grade second का। तो ये पूरी बात हम लोगों ने कर ली MHA intelligence bureau IB ACIO second के बारे में, ग्रेड सेकंड की promotion criteria, in hand salary, salary slip, allowances, सब कुछ हम लोगों ने डिटेल में जाना। स्टिल अगर आपका कोई यहाँ पे डाउट हो तो आप हमसे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं, हमारी टीम उसका जल्द से जल्द आपको रिप्लाई ज़रूर करेगी। और अगर अभी तक आपने चैनल subscribe नहीं किया तो चैनल subscribe जरूर कर ले ताकि आपको ऐसी इन्फॉर्मेटिव वीडियोस मिलती रहें। और कमेंट सेक्शन में भी आप बता सकते हैं आपको कौन सी पोस्ट की सैलरी जाननी है। तो मिलते हैं जल्दी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए Thankyou so much.